हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bestnotestutorials में। आज जो स्टोरी हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है Anna Karenina, जिसको लिखा है रशियन राइटर Leo Tolstoy ने। और ये नॉवल लिखा गया था उस वक्त जब स्लेवरी को डिस्ट्रॉय किया जा रहा था और रशिया में चेंजेस एकदम पीक पर था। लेकिन हम लोग यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करेंगे, जहाँ पे डेवलपमेंट फुल स्पीड में हो रहा था रशिया में, उसी वक्त रशिया के कुछ हिस्सों में, कुछ घरों में ऐसा कुछ हो रहा था जो कि बहुत ही दुखदाई था। तो चलिए देखते हैं Anna Karenina में हम लोग कौन-कौन से सोशल थीम्स देखने को मिलते हैं, कौन-कौन से रिलेशनशिप बनते हुए बिगड़ते हुए देखते हैं और इंसान का रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कौन-कौन से कैरेक्टर्स फुलफिल करते हैं और किन-किन को रियलाइज़ होता है कि उन्होंने मिस्टेक किया है और कितने लोग फॉरगिव कर देते हैं, कितने लोग रिवेंज लेते हैं, इस सब के बारे में हम लोग जानेंगे इस नॉवल में। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और एक बात मैं बता दूं कि जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो एग्जामिनेशन पॉइंट को लेकर पढ़ते हैं। जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होगा मैं आपको अंडरलाइन करके बताऊंगी, आप लोग अपने कॉपी में नोट कर लीजिएगा। और ये वीडियो जो है वो बहुत लंबी होने वाली है क्योंकि इसके 8 पार्ट्स हैं और हर एक पार्ट में बहुत सारे चैप्टर्स हैं। तो जब तक हम लोग डिटेल में नहीं पढ़ेंगे तब तक हम लोगों को लगेगा कि ओह ये स्टोरी तो ये बगल में ही हुआ है, ये तो हम लोगों की कहानी है, ठीक है। लेकिन हम लोगों को ध्यान में रखना है कि ये स्टोरी तब लिखी गई थी जब इंसान को बोलने की भी इजाज़त नहीं थी, स्पेशली वुमेन को तो और भी नहीं। कुछ ही लोग ऐसे थे जिनको राइट्स मिला हुआ था, लेकिन कॉमन जो लेडीज़ हैं, वाइफ्स हैं, उन लोगों को वैसा फैसिलिटी नहीं मिला था। तो चलिए देखते हैं कि Anna Karenina में कैसे सोशल इश्यूज़ को हाईलाइट किया गया है। चलिए शुरू करते हैं पहले राइटर्स के डिटेल्स से। राइटर का नाम है Leo Tolstoy, लेकिन उनका रियल नाम है लेव निकोलाविच ग्राफ टॉल्स्टॉय, ठीक है, काउंट उनके पोजीशन का नाम है। तो जो स्टोरी में हम लोग लेविन, एक लेविन नाम का कैरेक्टर देखते हैं, ऐसा माना जाता है कि वो कैरेक्टर वो खुद है, ठीक है। आगे बढ़ूंगी तो मैं बताऊंगी कि कौन है लेविन, ओके। अभी आप इतना ध्यान में रख लीजिए कि जो भी राइटर का फुल नाम है उसको आपको नोट करके रखना है। इनका जन्म हुआ था 9 सितंबर 1828 को और उनका डेथ हुआ था ट्वेंटी नवंबर 20 नवंबर 1910 को। Leo Tolstoy बहुत बार नोबेल प्राइज़ के लिए नॉमिनेटेड हुए, लेकिन उनको नॉमिनेशन के अलावा और कुछ नहीं मिला, वो जीत नहीं पाए नोबेल प्राइज़। और इसीलिए लोग क्वेश्चन करते हैं कि क्यों नहीं, क्यों उनको एक इतनी बार नॉमिनेटेड होने के बावजूद भी कोई प्राइज़ नहीं मिला। तो ये कंट्रोवर्सी थी। अब भगवान जाने उनका काम दूसरों से कम अच्छा था या फिर किसी की वजह से वो विनर नहीं हो पाए, ठीक है। ये अभी तक क्वेश्चन मार्क है, इसमें हम लोग इस पर कोई टिप्पणी नहीं कर सकते। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो भी लिखते थे वो रियलिस्टिक होता था। आपको लगेगा कि ये तो मेरी कहानी है, ये तो मेरे बगल वाले पड़ोसी की कहानी है, ये तो मैं हर रोज़ देखता हूँ, ठीक है। जो कैरेक्टर्स है उनके साथ रिलेट कर सकते हैं, उनका जो दुख दर्द है वो हम खुद फील कर सकते हैं। और इतने माइन्यूटली वो लिखते हैं जैसे लगता है कि मूवी चल रही हो सामने से, ठीक है। आ, लोगों का प्रॉब्लम्स उसको सॉल्व करने के लिए जो वो इनिशिएटिव्स लेते हैं, उसके बाद में कुछ सॉल्व होते हैं कुछ नहीं होते, फिर वो दूसरे लोगों से <clears throat> मिलते हैं और हेल्प लेने की कोशिश करते हैं। तो जैसे हम नॉवल में आगे बढ़ते हैं हम लोगों को लगेगा कि ये कहानी अपनी है, ठीक है। ये रियलिस्टिक नेचर की वजह से इनके राइटिंग्स बहुत ही फेमस हैं। चलिए अब बात करते हैं उनके बेस्ट वर्क के बारे में। तो सबसे अच्छा वर्क है उनका वॉर एंड पीस, ठीक है। ये इसलिए टॉपिक क्योंकि उस वक्त रशिया का बहुत कंट्रीज़ के साथ कंट्रोवर्सी चल रहा था, ठीक है। लोग पीस की कामना करते थे, लेकिन ऐसा स्टेट था जिसमें कि, ऐसा सिचुएशन था जिसमें कि रशिया को ottoman empire और एडजॉइनिंग एरियाज़ के साथ में लड़ाई करनी पड़ती थी। तो उसको लेके उन्होंने टॉपिक, इस टॉपिक पे उन्होंने लिखा। नेक्स्ट, Anna Karenina. देखिए जब वॉर एंड पीस की बात होती है तो वो वर्ल्ड के साथ रिलेटेड है, वो कंट्री के साथ रिलेटेड है। और यहाँ पे Anna Karenina जो कि मेन हीरोइन का नाम है, जब हम उनको पढ़ते हैं तो पूरा सोसाइटी का स्ट्रक्चर हमको समझ में आता है, ठीक है। अगर रशिया को जानना है तो Anna Karenina जो नॉवल है वो हम लोग पढ़ के समझ सकते हैं कि उस वक्त का रशिया कैसा था। चलिए इसके आगे बढ़ते हैं।
Theme of the text. Theme, यहाँ पे थीम है social changes in nineteen century Russia. जो रशिया है वो डेवलपमेंट की ओर आगे बढ़ रहा था और सोशल चेंजेस के बिना डेवलपमेंट नहीं होता। जो भी हम लोगों के समाज में नॉर्म्स हैं, कुछ अच्छे हैं कुछ बुरे हैं, तो जो अच्छे हैं उनको रखते हुए जो बुरे हैं उसको मिटाना और जो चेंजेस है सोसाइटी को बढ़ाने के लिए, सोसाइटी का अपग्रेडेशन करने के लिए उसको फोकस करना। अगर ऐसा करते हैं तो हम लोगों को जो सोशल सोसाइटी में पहले से चीज़ें हैं उसको चेंज करना पड़ेगा। इसलिए बहुत सारे सोशल चेंजेस किए गए नाइनटीन सेंचुरी में रशिया को डेवलप करने के लिए, ठीक है। इस वक्त रशिया में फैमिली लाइफ जो था वो हैफजत था। कोई भी शादी के बंधन में बंधना ठीक नहीं समझते थे। ठीक नहीं समझते थे इसलिए क्योंकि प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती थी और शादी के बाद लोगों का एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा होता था जो कि रियलिटी में फुलफ़िल नहीं हो सकता। उन लोग सोचते हैं कि जब शादी करते हैं तब जैसा सिचुएशन है वो लाइफ लॉन्ग वैसा रहेगा, वो किसी के भी लाइफ में नहीं होता, प्लस माइनस होते रहता है। और जैसे जैसे फैमिली बड़ी होती है, बच्चे आ जाते हैं, तो ऑब्लिगेशंस जो है, रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो हस्बैंड वाइफ से ज़्यादा एक पेरेंट का होता है, ठीक है। तो ये भी हम लोग इस नॉवल में देखने को मिलता है, हम लोगों को नॉवल में देखने को मिलता है ब्लेसिंग ऑफ फैमिली लाइफ, ठीक है। <clears throat> फैमिली भी दो तरीके की है यहाँ पे, एक जो टूटने वाली है और दूसरा जो बन गई है, ठीक है, टूटने के बाद जुड़ी हुई है। तो ये दोनों चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ते हैं। The philosophical values of farming and the agrarian connection to land in contrast to the lifestyles of the city. अब यहाँ पे देखने वाली बात ये है कि जैसे जैसे डेवलपमेंट, यहाँ पे मैंने बताया ना डेवलपमेंट, तो हर चीज़ में डेवलपमेंट होता है और उससे क्या होता है, लोग शहरों की तरफ भागने लगते हैं। शहर में पैसा है, शहर में फैसिलिटीज़ हैं बहुत ज़्यादा, इसलिए अपने घर को, अपना जो एंसेस्ट्रल, जो हम लोगों के पूर्वज का घर है, उसको हम लोग नेग्लेक्ट करते हैं, ठीक है। और इस नॉवल में ये हाईलाइट किया गया है कि हम लोगों को वैल्यू देना है अपने घर में जो होता है उसको। घर में स्पेशली क्या होता है, एक घर होता है और उसके आसपास खेती होती है, लोग शांति से रहते हैं, है ना, फार्मिंग करते हैं, उसके बाद अपने जो भी एग्रीकल्चरल लैंड है उसमें कुछ उगाते हैं, फार्मिंग करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री को प्रमोट करते हैं और सिंपल लाइफ जीते हैं। जबकि सिटी वाला लाइफस्टाइल ऐसा नहीं होता, जितना पैसा कमाते हैं उससे ज़्यादा उन लोग टेंशन से ही इतने बीमारी पाल लेते हैं कि वो बीमारी को क्योर करने में ही पैसा लगा देते हैं। तो यहाँ पे फोकस ये किया गया है कि अपने घरों में वापस लौटो, अपने पेरेंट के पास वापस लौटो, अपने पूर्वजों ने जहाँ पे अपना छोटा मोटा जो भी संपत्ति बनाया उसको देख रेख करके भी इंसान अच्छे से लाइफ लीड कर सकता है। तो सिंपल लाइफ को प्रमोट किया गया है इस नोवेल में। नेक्स्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट जो नोवेल में हम लोग थीम पाते हैं वो है एडल्टरी और फॉरगिवनेस। एडल्ट्री किसको कहते हैं? एडल्ट्री उसको कहते हैं जब कोई शादीशुदा हस्बैंड या फिर वाइफ किसी और के साथ अफेयर करता है जो कि इलीगल है, बिना डिवोर्स लिए, लीगली सेपरेट हुए बिना जो किसी और के साथ रिलेशन रखे उसको प्रैक्टिस ऑफ अडल्ट्री कहते हैं, ठीक है। तो अडल्ट्री मेन थीम है, इसको एस्ट्रिक मार्क लगा लीजिए। बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जो कि इसमें इंडल्ज्ड हैं, स्पेशली मेन जो हीरोइन है that is Anna Karenina, वो खुद एडल्ट्री के शिकार हो चुकी हैं और ये विलिंगली है, किसी के फोर्स में नहीं, ठीक है। तो ये है हम लोगों का नॉवल का very important theme. Next, forgiveness. अब ये तो एक मिस्टेक है और अगर रिलीजियसली देखा जाए तो ये एक पाप है और इसको फॉरगिव करने के लिए, इसको माफ़ी देने के लिए बहुत ही बड़ा दिल चाहिए, ठीक है। तो ये फॉरगिवनेस हर किसी की बात नहीं होती, लेकिन जो मेन कैरेक्टर है एना, उसके हस्बैंड उसको माफ़ कर देते हैं फाइनली, ठीक है। तो इसके बारे में भी हम लोग थीम देखते हैं। नेक्स्ट, हिपोक्रेसी। हिपोक्रेसी कैसा? जो भी सिटी की लाइफ है वो आर्टिफिशियल है, हिपोक्रेट्स हैं वहाँ पे, जो दिखते हैं वैसे होते नहीं, दिखाते हैं कि उन लोग बहुत रिच हैं, बहुत हैप्पी हैं, नए नए ड्रेसेस पहनते हैं, नए नए स्टाइल में उन लोग <clears throat> रहते हैं, आज इधर जाते हैं उधर जाते हैं, लेकिन फाइनली क्या होता है, उन लोग टेंस्ड हैं, बहुत सारा काम करना है, बहुत सारे टेंशन है, उनके बॉस हैं, कोई भी हो, अभी का सिचुएशन हो या फिर तब का, किसी के अंडर काम करना होता है जब सिटी में रहते हैं। वेराज जब हम लोग अपने कंट्री साइड में होते हैं, अपने पूर्वजों वाले घर में रहते हैं, तो ऐसा फोर्स नहीं होता। हम लोग जितना आ, काम करना चाहें उतना कर सकते हैं और बाकी का टाइम अपने फैमिली के साथ बिता सकते हैं। तो सिटी लाइफ में क्या होता है कि एक दिखावा होता है कि हाँ हम लोग अच्छे से जी रहे हैं, हम लोग अच्छा अच्छा खा रहे हैं, लेकिन वैसा नहीं होता। ये फॉल्स, फेक।
सिचुएशन होता है। जेलसी, जेलसी तो होगी ही, जब कोई दिखाएगा तो क्या होगा, दूसरे लोग जिनके पास नहीं है पैसा उनको जेलसी होगी कि अरे वो इतना कमा के ये बना लिए प्रॉपर्टी और हम लोग यहीं पे हैं, हम लोग को भी ये करना चाहिए। इसकी वजह से क्या होगा, कंपेयरिंग नेचर की वजह से क्या होगा कि हम लोग कभी भी पीसफुली नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो जेलसी है दूसरा थीम। फेथ, भगवान पे फेथ। इनिशियली कुछ लोग हैं कैरेक्टर्स इस नॉवल में जो कि भगवान पे बिलीव नहीं करते, लेकिन बाद में करते हैं, ठीक है। तो फेथ ज़रूरी है इंसान को, पैसा ज़रूरी है, फैमिली ज़रूरी है और एक अनसीन ब्लेसिंग ज़रूरी है जिसकी वज-, जिसको हम लोग, जिस पे फेथ करके हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, वरना हम लोग कोई गाइडेंस बिना कहीं पे भी शांति से नहीं रह पाएंगे, चाहे शहर हो या फिर गांव हो, ठीक है। Next marriage, marriage is very important here. शादी कैसी होनी चाहिए? शादी उसके साथ हो जिसके साथ मन मिलता है तो शादी हेवन है, स्वर्ग यहीं पे है। शादी अगर उनके साथ हो जो कि धोखा दे, जो कि बात न समझे, जो कि अपना दुख शेयर न कर सके अपने पार्टनर के साथ, तो मैरिज एक कर्ज है, ठीक है। तो ये मैरिज भी थीम है इस नॉवल में। सोसाइटी, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, ये तब भी था सिचुएशन और अब भी है, ठीक है। कुछ रेस्ट्रिक्शन सोसाइटी लगाती है ताकि सभी लोग मोरली बाइंडेड रहें, ठीक है। ऐसा नहीं कि आज शादी किया कल तोड़ दिया, फिर दूसरे के साथ गए, फिर नेक्स्ट डे दूसरे के साथ में पैचअप कर लिए, इससे क्या होगा, सोसाइटी टूट जाएगी, ठीक है। तो सर्टन एक्सटेंट में एक रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी होता है एक कल्चर को डेवलप करने के लिए। तो वो हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है सोसाइटी का पावर। नेक्स्ट प्रोग्रेस, प्रोग्रेस तो थ्रू आउट द नॉवल है, ठीक है। पर्सनल लाइफ में प्रोग्रेस एंड प्रोफेशनल लाइफ में प्रोग्रेस, ठीक है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। कार्नल डिज़ायर एंड पैशन, हर इंसान का एक हिडन डिज़ायर होता है जो उसके पास है, उसके बियॉन्ड वो बहुत कुछ करना चाहता है। तो वो जो पैशन है वो फुलफिल करना चाहिए सभी को या नहीं, ये सोच के कि लाइफ तो एक ही बार मिलता है, हम लोग इमोरल काम करें, इलीगल काम करें, क्या इसको हम लोग प्रमोट कर सकते हैं? इसके बारे में भी ये नॉवल है, ठीक है। तो थीम I guess आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरे स्लाइड में चलते हैं।
Historical background of the text. जब ये नॉवल लिखा गया था तब उसमें उस वक्त रशिया में क्या हो रहा था, किस चीज़ को हम लोग बेस मान के इस नॉवल को पढ़ेंगे। ये मॉडर्न पीरियड था या प्री मॉडर्न पीरियड था या फिर रोमांटिक पीरियड था, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। स्पेशली हम लोग को ये समझना है यहाँ पे कि रशिया को रूल कर रहे थे उस वक्त एम्परर Alexander टू, ठीक है, और उन्होंने बहुत सारे चेंजेस लाए रशिया में जो कि वर्दी है, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसको प्रेज वर्दी भी कहा जा सकता है, क्योंकि रशिया में Alexander वन और उनके पहले जो भी, अ, एम्पेरर्स थे उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि जो भी सोसाइटी के नेगेटिव, अ, चीज़ें हैं उसको हटाया जाए, ठीक है। इसलिए Alexander टू जो थे उन्होंने रिफॉर्म लाने का सोचा और 1861 में बहुत सारे चेंजेस किए गए। First of all judicial reforms, जो कि कोर्ट कचहरी से रिलेटेड है, अ, लॉ एंड ऑर्डर से रिलेटेड है, उसमें रिफॉर्म्स लाया गया। उसके बाद ज्यूरी सिस्टम, ये भी इसी से रिलेटेड है, ज्यूरी, अ, जो कि डिसीजन देते हैं, ठीक है, केस को रीड करके समझ के और ट्रायल के बाद में वो अपना जस्टिस सुनाते हैं, ठीक है। उसके बाद मिलिट्री रिफॉर्म्स, ये बहुत ही ज़रूरी था उस वक्त, क्योंकि रशिया यूक्रेन और ottoman empire के साथ बहुत ही, अ, एक अनहेल्दी रिलेशनशिप था। तो अभी वार होगा या फिर नेक्स्ट मोमेंट पे वार होगा, इसके लिए उन लोगों को हमेशा रेडी रहना पड़ता था। इसलिए मिलिट्री रिफॉर्म्स बहुत ही ज़रूरी था उस वक्त। Next, the introduction of elected local governments, जिसको कहते हैं जेम्स्टवो, ठीक है, इस ये है इंस्टीट्यूशन ऑफ लोकल गवर्नमेंट और इसको सेट किया गया था इसी रिफॉर्म के अंडर 1861 में, ठीक है। और <clears throat> इसके दौरान बहुत ही इम्पोर्टेंट काम क्या हुआ था कि serfdom, serfdom जिसको बोलते हैं रशिया में और दूसरे कंट्रीज़ में इसको बोलते हैं स्लेवरी, ठीक है। और अगर हम लोग अपने इंडिया के लैंग्वेज में बोले तो बंधुआ मजदूर या फिर बंधुआ आदमी, जिसको हम लोग बांध के रखते हैं और काम कराते हैं जो भी कराना है, ठीक है। ये serfdom को समझने के लिए आपको एक मूवी मैं सजेस्ट करती हूँ जिसमें कि आप, अ, गुस्सा भी करेंगे वो मूवी देख के, क्योंकि उस वक्त का सोसाइटी में कोई भी राइट नहीं दिया गया था स्लेव्स को, ठीक है, स्लेव्स को इनको ख़रीदा भी जाता था, इनको बेचा भी जाता था कंट्री से कंट्री। अगर मान लीजिए कि रशिया और यूक्रेन का लड़ाई हुआ, ठीक है, और रशिया में जो भी बंधुआ मजदूर हैं उनको अगर रशिया हार जाता है तो वो बंधुआ मजदूर यूक्रेन को देना पड़ेगा, ठीक है, या फिर जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस हो वो उस पर उनको अग्री करना पड़ता था। तो वर्स्ट अफेक्टेड जो लोग होते थे वो यही स्लेव्स होते थे। तो इनका राइट के लिए काम किया Alexander टू ने। ऐसा बोला जाए कि serfdom जो है वो स्लेवरी है, इसको टोटली अबॉलिश कर दिया, ठीक है, इसको टोटली अबॉलिश कर दिया। इनसे पहले जो भी एम्पेरर्स थे उन्होंने सब कुछ रिफॉर्म्स लाने की कोशिश की, लेकिन ये स्लेव्स के बारे में कुछ नहीं सोचा था। लेकिन ये जो 1861 का रिफॉर्म इन्होंने जो लाया वो बहुत ही हाईलाइटेड हुआ, क्योंकि उन्होंने स्लेव्स को आज़ादी दी और उनके राइट्स उनको वापस किए। नेक्स्ट कुछ पॉइंट्स डिस्कस करते हैं जो कि इम्पोर्टेंट हैं। जैसे जैसे रशिया डेवलपमेंट की ओर आगे बढ़ रहा था तो हर चीज़ में डेवलपमेंट दिख रहा था, वो रेलवेज़ हो, बैंक्स हो, इंडस्ट्री हो, टेलीग्राफ हो और या फिर न्यू बिजनेसेस पे हो, ठीक है। एलिट मतलब रिच स्टेटस वाले लोग जो हैं, बिजनेस से रिलेटेड हैं, जिनके पास बहुत सारे पैसा है, उनका एक अलग ही स्टेटस बन गया था, ठीक है। And the decline of the old landed aristocracy. पहले क्या होता था कि जो ज़मींदार होते थे वो सब ज़मीन की वजह से बहुत पैसा कमाते थे, ठीक है। पहले तो स्लेव्स भी थे, स्लेव्स काम करते थे और अगर उनको पैसा नहीं दिया जाता था तो उनके ज़मीन को ले लिया जाता था, ठीक है। जब ये स्लेवरी ही ख़त्म हो गया तो ये लैंडेड एरिस्टोक्रेसी भी ख़त्म हो गया, ठीक है। और फ्री अ प्रेस, पहले क्या होता था कि प्रेस को लिबर्टी नहीं दी जाती थी, जो रूलर्स चाहते थे कि जनता जाने उतने ही खबर छपवाते थे, उससे ज़्यादा नहीं। अभी क्या था, फ्रीडम ऑफ प्रेस उनको मिला और वहाँ पे awakening of public opinion, public opinion यानी कि पब्लिक को भी राइट दिया गया कि आप भी बोलो, आपके क्या प्रॉब्लम्स है, क्या ग्रीवियंसेस हैं, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, हम लोग सुनेंगे, अगर वो जेन्युइन है तो उसको सॉल्व करेंगे। ये माइंडसेट से रशिया आगे बढ़ने लगा। अभी दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझना है, वो है pan Slavism movement. Pan Slavism movement ये है, ये एक मूवमेंट है जो कि नाइनटीन सेंचुरी में शुरू हुआ था और इसका मोटिव ये था कि जो भी रशिया में रहते हैं, ठीक है, स्लेविज्म मूवमेंट, स्लेविज्म को आप यहाँ पे फोकस करना है, ठीक है, यानी कि जो एलिट लोग हैं, जो कॉमन पीपल हैं, ठीक है, जो स्लेव्स जो कि अभी अभी फ्री हुए हैं, इन सभी को जोड़ के एक स्ट्रॉन्ग रशिया बनाना है, ठीक है, किसी को अलग नहीं करना है। ये इसलिए क्योंकि अगर हम, अगर रशियन एम्पेरर्स अलग करते हैं कि ये स्लेव्स अलग हैं, रिच पीपल का स्टेटस अलग होगा, कॉमन पीपल का अलग होगा, तो क्या होगा, ये डिवाइडेड हो जाएंगे। और जैसा कि कहावत है, united we stand divided we fall, ठीक है, तो वो डिवाइड नहीं होना चाहते थे क्योंकि बार बार यूक्रेन से या फिर ottoman empire से उन लोगों को कॉन्फ्लिक्ट में रहना पड़ता था। इसकी वजह से वो चाहते थे कि एक सॉलिड पावर बने रशिया जिसको हराना नामुमकिन हो, और इसकी वजह से स्लेव्स को फ्री किया गया ताकि वो अपने नेशन से जुड़े रहे और नेशन के उन्नति के बारे में वो काम करें, ठीक है। और यही सब टॉपिक्स हैं जो कि hotly debated in the characters in the novel. Her character एक एक you know ये सभी सिचुएशंस को दर्शाता है। स्लेव्स कौन है हम लोग नॉवल में पढ़ेंगे, ऑलराइट। और इसके बाद जो बाहर काम करने वाले एलिट लोग हैं, जो बिजनेस क्लास है, उनका क्या था, उनका लाइफ कैसा था, ये सब हम लोग जानेंगे। नेक्स्ट, वहाँ पे कुछ इंसिडेंट भी है नॉवल में जिस जो कि अनप्लीजेंट है, किसी का डेथ हो जाता है, और कैरेक्टर्स भी हैं जो इम्पोर्टेंट वाले जो कि सुसाइड कमिट करने की कोशिश करते हैं और कुछ करते भी हैं। तो यहाँ पे देखना है, the suburban railway station of Oviralovka where one of the characters commits suicide is now known as the town of Zelenodorozhny, Moscow Oblast. ठीक है, तो यहाँ पे जो जगह का नाम दिया है वो रियल में है, जो नॉवल में सुसाइड कमिट होता है उसको रिलेट करने के, ये सिचुएशन को रिलेट करने के लिए वो सुसाइड दिखाया। ठीक है, तो I hope background clear है आप लोगों को। अभी चलते हैं स्टोरी की ओर। Next, setting of the story. ये स्टोरी कहाँ की है और किस वक्त की है, तो मैं बता दूं कि स्टोरी है 1870 की, ठीक है, यानी कि नाइनटीन सेंचुरी की है स्टोरी। और प्लेसेस हैं रशिया, थ्रू आउट रशिया, जो भी कैरेक्टर्स है कभी रशिया में रहते हैं, कभी बाहर जाते हैं, फिर रशिया में आते हैं, फिर जर्मनी जाते हैं, फिर इटली जाते हैं, फिर वापस रशिया आते हैं। ठीक है, तो रशिया के पूरे जगह में ये कैरेक्टर्स घूमते हैं। नेक्स्ट, मॉस्को जो कि रशिया में है, सेंट पीटर पीटर्सबर्ग जो कि रशिया में है, एंड द रशियन प्रोविंसेस, ये तो बताया ही दिया कि हर जो प्रोविंसेस मतलब छोटे छोटे जगह जो है ना रशिया के, वो सभी जगहों में टूरिस्ट घूमते हैं। With brief inclusion in Germany and Italy, ये दो कंट्रीज़ हैं जिसमें कि मेन कैरेक्टर्स जाते हैं हनीमून के लिए, ठीक है। बस इतना ही मेंशन है, अदरवाइज रशिया को बेस करके स्टोरी लिखा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और कैरेक्टर्स देख लेते हैं। फर्स्ट कैरेक्टर, मेन कैरेक्टर जो हीरोइन ऑफ द स्टोरी है वो है Anna Karenina, ठीक है, Anna Karenina, और इनका फुल नेम है एना आर्काडीवना कैरेनिना, ठीक है। ये जो मिडल वाला नाम है वो रूट नेम है उनके फैमिली का, ठीक है, रूट नेम है उनके फैमिली का। और रशिया में क्या होता है कि ये नाम से बुलाया जाता है किसी को भी, अगर लड़का हो तो फैमिली का नाम, उसके बाद में सन ऑफ, यहाँ पे ये लड़की है आना, इसलिए उनके फैमिली का नाम आर्केडी, ठीक है, और इवना यानी कि डॉटर ऑफ, ठीक है, डॉटर ऑफ, राइट। और यहाँ पे देखिए आर्केडीविच, आर्केडीविच, ये डीविच का मतलब है सन ऑफ, ठीक है। आर्कडी, आर्कडी मतलब फैमिली का नाम, और इवना मतलब डॉटर ऑफ, और इविच मतलब सन ऑफ। तो रशियन लोग क्या करते थे, अपने फैमिली रूट बीच में लगाते थे, आगे पीछे उनका नाम और सरनेम होता था। इससे पता चलता था कि वो किस फैमिली को बिलोंग करते हैं, और ये भी पता चल जाता था कि वो लड़के हैं या लड़की हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं Anna Karenina और प्रिंस स्टेपन और स्टीवा आर्कायेविच ओब्लोस्की, ठीक है, ओब्लोस्की उनके फैमिली का नाम है, फैमिली जिसमें वो बिलोंग करते हैं, और ये पेरेंट का नाम और ये सन है या फिर डॉटर है, ठीक है, ऐसे लिखा जाता था। आई होप आपको समझ में आ गया। ये एना और स्टीवा दोनों भाई बहन हैं, भाई बहन हैं तो वो एक ही फैमिली को बिलोंग करते हैं, ठीक है, एक ही फैमिली को बिलोंग करते हैं तो उनके पेरेंट एक ही हो गए। ऑलराइट, आप शायद देख पा रहे हैं यहाँ पे एकेडी, एकेडी, ठीक है, इवना एंड इविच। इवना का मतलब डॉटर ऑफ एकेडी और यहाँ पे सन ऑफ एकेडी। ओके, तो मेरा कहने का मतलब ये है कि रशियन लोग ये जो रूट है उससे पता लग जाता है कि फैमिली कौन सी है, लेकिन ये टेक्स्ट जो है वो इंग्लिश में ट्रांसलेटेड है, है ना। तो ये क्या होता है कि जब लैंग्वेज चेंज होता है तो थोड़े मोड़ थोड़े मोड़े चेंजेस होते रहते हैं इधर उधर। जैसे हिंदी में राम बोलते हैं हम राम भगवान को, और जब इंग्लिश में लिखते हैं तो रामा हो जाते हैं, ए लगाना पड़ता है। ये किस लिए हम लोगों को नहीं मालूम, लेकिन लगाना है। रामा, श्यामा, है ना, तप, तप हिंदी में बोलते हैं और तप इंग्लिश में बोलते हैं। तो छोटे मोटे चेंजेस जो हैं वो जब लैंग्वेज चेंज होता है, ट्रांसलेट होता है टेक्स्ट रशियन लैंग्वेज से इंग्लिश लैंग्वेज में, तो चेंजेस आते हैं, उसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो थ्रू आउट द नॉवल हम लोग ये कैरेक्टर जो है उसको एना की वजह से ही जानेंगे, लेकिन रशिया में ये स्टोरी ये नाम को फोकस करता है, ठीक है, आर्काडीवना। ऑलराइट, तो एना कैसी है और कौन है, चलिए जानते हैं। एना जो है, Anna Karenina, वो मेन कैरेक्टर है स्टोरी की, और वो स्टेपन ओब्लोंस्कीज सिस्टर है। ये जो कैरेक्टर है ना यहाँ पे, प्रिंस स्टेपन ओब्लोंस्की, इनकी सिस्टर है, ठीक है। और कैरेनिन्स वाइफ, ये एना जो है वो कैरेनिन्स वाइफ है और व्रॉन्स्कीज लवर। मैंने बताया था आपको कि ये अडल्ट्री के बाद बारे में है नॉवल। तो शादीशुदा होने के बावजूद भी Anna Karenina जो है वो व्रॉन्स्की एक आर्मी पर्सनल है जिनके साथ रिलेशनशिप में है, ठीक है। नेक्स्ट चलिए कैरेक्टर को देखते हैं, व्रॉन्स्की जो ये है ना, व्रॉन्स्की एनाज लवर, वो कौन है? Count Alexei Kirillovich Vronsky. Throughout the novel हम लोग व्रॉन्स्की के नाम से ही इनको पहचानेंगे, ठीक है। और ये दो वर्ड्स जो हैं वो रशियन वर्जन के लिए इम्पोर्टेंट है। ऑलराइट, एनाज लवर कैवेलरी ऑफिसर, ये एक आर्मी ऑफिसर हैं और आर्मी ऑफिसर हैं इसलिए उनका बॉडी भी एकदम स्ट्रॉन्ग हेल्दी ही है और हैंडसम भी है, पैसों से भी उनको कोई कमी नहीं है, जिसकी वजह से Anna Karenina उन पे अट्रैक्टेड हो जाती है, ठीक है, और अपने हस्बैंड को इग्नोर करने लगती है। तो व्रॉन्स्की कौन है ये पता चल गया होगा आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट कैरेक्टर की ओर। Prince Stepan Stiva ओब्लोंस्की। जैसा कि मैंने कहा, ये जो है वो Anna Karenina मेन कैरेक्टर के भाई हैं, ठीक है। प्रिंस इसलिए नाम लगाया गया है क्योंकि वो प्रेसिडेंट ऑफ द गवर्नमेंट है, ठीक है, president of the government board in Moscow, यानी कि वो अच्छा पोस्ट में है और उनके पास पैसा, नाम, शोहरत सब कुछ है, ठीक है। और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में तो वो हाई लेवल ऑफिसर है ही, प्रेसिडेंट है ही, उसके बाद घर में वो हेड ऑफ द फैमिली भी हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए वो सिविल सर्वेंट हैं। एना's ब्रदर, ये जो एना है उनके ब्रदर, मैन अबाउट टाउन, इसका मतलब है जो कि शहर के थॉट्स रखते हैं, ठीक है। शहर में क्या होता है कि कोई भी रिलेशनशिप में कमिटेड नहीं रहते, ठीक है, उनको काम इम्पोर्टेंट लगता है, पैसा कमाना और किसी के साथ भी पैचअप हो जाना, वो टाउन का एक माइंडसेट है, वो रिलेशनशिप को ज़्यादा तवज्जो नहीं देते। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि स्टेफन या फिर स्टीवा, नॉवल में स्टीवा नाम से वो जाने जाएंगे Anna Karenina के भाई, ठीक है, जो कि ओब्लोंस्की फैमिली को बिलोंग करते हैं। उनका एज है थर्टी फोर। यहाँ पे देखिए एक नोट लिखा गया है, Stephen and Stiva are Russianized forms of Stephen and Steve respectively. तो नॉवल में स्टेफन, स्टीवा और स्टीव ये तीनों एक ही पर्सन के नाम हैं, आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ मैं बता दूँ, स्टीवा जो है वो बहुत ही यू नो डिफरेंट जगह पे वो इनसेंसिटिव है, अपने वाइफ के साथ वो चीटिंग करते हैं। जैसे ये जो उनकी बहन है ना वो चीट कर रही है अपने हस्बैंड पे, वैसे ही उनके भाई ओब्लोंस्की फैमिली से जो बिलोंग करते हैं वो भी चीट करते हैं अपने वाइफ को, जिनका नाम है डॉली, ठीक है। प्रिंसेस डारिया डॉली अलेक्जेंड्रोवना ओब्लोंस्काया, ठीक है, यहाँ पे बोला गया है स्टेफन्स वाइफ, ये जो है ऑफिसर उनके वाइफ हैं और ये थर्टी थ्री इयर्स की हैं, उनसे एक ही साल कम है, लेकिन इनके पांच बच्चे हैं, ठीक है। ये प्रिंस और प्रिंसेस के, स्टीवा और डॉली के पांच बच्चे हैं, जिनकी वजह से उनकी वाइफ जो है वो अभी यंग और ब्यूटीफुल नहीं है। फर्स्ट ऑफ ऑल इन पांचों के लिए कहीं ना कहीं इनको तो इंगेज होना है और अपने खूबसूरती के लिए भी वो कभी टाइम नहीं निकालती, जिसकी वजह से स्टीवा का इंटरेस्ट किसी और पे होने लगता है, ठीक है। तो ये जो कैरेक्टर्स हैं उनको अभी ध्यान में रखिए। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं दूसरे कैरेक्टर्स की ओर।
नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है husband of Anna Karenina, Alexei Alexandrovich Karenin, ठीक है, सीनियर स्टेटमेंट, ये भी गवर्नमेंट ऑफिशियल हैं एंड एना's हस्बैंड। इनके पास पैसों की कमी नहीं है, लेकिन उनका पर्सनालिटी वैसा नहीं है जैसा कि आना चाहती है, और इसकी वजह से वो अपने हस्बैंड से दूर चली जाती है। दूर चली जाना मतलब रिलेशनशिप नहीं रहता, वो किसी और के साथ रिलेशनशिप बना लेती है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है लेविन, जो मैंने आपको कहा था कि, अ, Leo Tolstoy अपने आप को लेविन की थ्रू स्टोरी बताते हैं, ठीक है। लेविन के साथ जो होता है उनके लाइफ में भी हो चुका है कहीं ना कहीं, जिसकी वजह से वो अटैच्ड हैं इस कैरेक्टर से बाकी कैरेक्टर्स के कंपैरिजन में, ठीक है। कॉन्स्टेंटीन कोस्टिया डिमेट्रीविच लेविन लियोविन, लेविन और लियोविन दोनों वर्ड्स यूज़ किए हैं नॉवल में इनको बुलाने के लिए, ठीक है। और ये कौन है? ये है किटीज़ हस्बैंड, किटीज़ शूटर और हस्बैंड, स्टीवाज ओल्ड फ्रेंड, स्टीवा जो कि वो पांच बच्चों के पापा थे ना, वो लैंड ओनर, ये जो है वो घर में खेती बाड़ी करके रहना पसंद करते हैं, इसकी वजह से उनके पास घर है, ज़मीन है, जिसको वो देख रेख करके अपनी ज़िंदगी जीते हैं और इसमें वो बहुत खुश हैं। इनको शहर के लाइफ से कोई मतलब नहीं है, वो जिसमें है वो खुश है। इनका एज है थर्टी टू ईयर्स, ठीक है। और सबसे जेन्युइन कैरेक्टर हम लोग, अ, नॉवल में इन्हीं को पाते हैं। Next, Nikolai Dmitrievich Levin Lyovin, ये जो निकोलाई है वो है लेविन के ब्रदर, ठीक है, लेविन के ब्रदर यानी कि elder brother, Konstantin's elder brother, impoverished alcoholic. ये निकोलाई जो है वो, जस्ट अ सेकेंड, ये निकोलाई जो है वो बहुत ही वेस्टफुल आदमी है। उनके पास पैसा इतना ज़्यादा था उनके फैमिली का, उनके पेरेंट्स का, जो कि उन्होंने, अ, अल्कोहल खा के या फिर अपना लाइफ लैविशली जी के ख़त्म कर दिया। और अभी अल्कोहल की वजह से उनका हेल्थ अच्छा नहीं है और ट्यूबरक्लोसिस की वजह से वो मर भी जाते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल जो भी इनका कंडीशन है उसके वो खुद जिम्मेदार हैं, ठीक है। इसको दिखाया गया है इसलिए क्योंकि शहर में मैक्सिमम ऐसा ही होता है, पाँच दिन वो काम करते हैं और लास्ट के वीकेंड में वो जी भर के अपना लाइफ एंजॉय करने की कोशिश करते हैं बाय drinking alcohol, by going to party, ठीक है, और गंदे लोगों से मिलना, अल्कोहल खाना और रफली रहना, इसकी वजह से वो अपना हेल्थ को डिस्ट्रॉय करते हैं और हेल्दी फ्रेंड्स भी उनको नहीं मिलते जो कि अच्छे सजेशंस दें, और वो रिप्रेजेंट करता है निकोलाई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरे ब्रदर हैं लेविन के, एक तो ये निकोलाई हो गया, दूसरे हैं सर्गेई इवानोविच कोजनीशेव। ठीक है, कोजनीशेव। तो ये जो है वो बहुत ही इंटेलिजेंट हैं, वो एक सेलिब्रेटेड राइटर हैं और 40 साल का उम्र हो गया उनका, लेकिन वो अपने काम में इतने डिवोटेड हैं कि उनको हर जो इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम्स है उनका सॉल्यूशंस चाहिए। वो लिखते हैं और ऐसे लिखते हैं जिसमें कि पढ़ने वाला इम्प्रेस हो जाए और जो भी क्वेश्चंस वो करते हैं उनके राइटिंग के थ्रू वो जेन्युइन होता है। ठीक है, तो ये कैरेक्टर्स हैं। अभी दो और कैरेक्टर्स डिस्कस करते हैं, उसके बाद में हम लोग स्टोरी की ओर चलते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है किटी। इनका पूरा नाम है प्रिंसेस एकाटेरिना किटी अलेक्जेंड्रोवना स्केचरबात्स्की। ठीक है, स्केचरबात्स्की। डॉलीज यंगर सिस्टर, किटी जो है वो डॉलीज यंगर सिस्टर है। अब डॉली कौन है? डॉली स्टीवा की वाइफ है जो कि पांच बच्चों की माँ है, है ना, जिनके हस्बैंड इनको चीट कर रहे हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो मेन कैरेक्टर है Anna Karenina और स्टीवा जो कि भाई बहन है, दोनों अलग-अलग तरीके से अपने पार्टनर्स को चीट कर रहे हैं। ओके, लेटर लेविन्स वाइफ, जो किट्टी है पहले तो नहीं मानती लेविन को, लेविन का वाइफ बनने के लिए, लेकिन बाद में वो मान जाती है। और 18 इयर्स की है किट्टी, ठीक है, सिर्फ 18 इयर्स की है, जिसकी वजह से वो प्रिटी है, उसका हेल्थ भी अच्छा है, दिखने में अच्छी है और लेविन को वो पसंद नहीं करती। लेविन, लेविन प्रपोज करता है लेकिन वो पसंद नहीं करती। बाद में फिर उसको कोई ऑप्शन नहीं मिलता तो वो फिर लेविन के साथ ही शादी करती है और ये शादी प्रोडक्टिव होती है, ठीक है, मतलब फ्रूटफुल एक अच्छी शादी होती है। नेक्स्ट है प्रिंसेस एलिजावेटा बेट्सी वर्स्काया।
ठीक है, Anna's wealthy morally loose society friend and Vronsky's cousin. Anna जब डिप्रेशन में थी तो ये बेट्सी आई थी उसको समझाने के लिए, और इसका कैरेक्टर लूज़ है, बेट्सी का कैरेक्टर लूज़ है, ठीक है। वो शहरी एक लड़की है जिसको किसी के साथ भी रिलेशन बनाने में देर नहीं लगता और अपने वर्ड्स, अ, किस तरह से इस्तेमाल करना है वो भी उसको नहीं पता। एना को जब वो सजेशन देती है तो ये बातें समझ में आती हैं। और ये व्रॉन्स्की जो कि एना के बॉयफ्रेंड हैं, ठीक है, उसके कज़िन हैं। लास्ट कैरेक्टर काउंटेस लीडिया, और this spelling Lydia, leader of a high society circle that includes Karenin and sons Princess Betsy and her circle. ये बेट्सी जो है इसको हटाया गया था, अ, बाय लीडिया, ये इसलिए क्योंकि वो बिगड़ी हुई लड़की थी, ठीक है। She maintains an interest in the Russian Orthodox mystical and spiritual. इनका जो माइंडसेट था वो टोटली ऑपोजिट था। ये शहरी लड़की थी और ये घरेलू गांव की लड़की थी, ठीक है, मतलब सोच उनका घरेलू था, वो हाई फाई में बिलीव नहीं करती थी और जो भी उनके परिवार वाले हैं उनको बांध के रखना इनका मोटिव था। तो ये सब कैरेक्टर्स हैं जिनको आपको थोड़ा सा ध्यान देना है। जब स्टोरी हम लोग समझेंगे तो एक एक करके इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो फर्स्ट कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स आप लोगों ने समझ में, अ, कैरेक्टर्स आपके समझ में आ गया। अब चलते हैं स्टोरी की ओर।